Hello everyone, welcome to Pathshalaa. आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं कि किस तरीके से हम 3 variable Boolean expressions को K-map के थ्रू इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप जानते हैं कि 3 variable kmap में आपका एसओपी फॉर्म होता है और दूसरा होता है पीओएस फॉर्म। तो एसओपी फॉर्म में हम फिल करते हैं 1 को, और यहाँ पे 0 का मतलब होता है किसी भी वेरिएबल का बार और 1 का मतलब होता है किसी भी वेरिएबल को वो रिप्रेजेंट करता है। तो आप देख सकते हैं कि आप यहाँ पे 0 का मतलब होता है ए बार, इसका मतलब, और 1 का मतलब हुआ यहाँ पे कि ए है वो। तो इसी तरीके से और हर एक जो भी आपका यहाँ पे सेक्शंस है उनका एक अपना एक एड्रेस हुआ। यहाँ पे आप नंबर्स में इसको लिख सकते हैं 0 0 0, 0 0 1, 0 1 1 एंड 0 1 0, इस तरीके से। और ये जो नंबर्स आपके लिखे हुए 0 0 0, उसी से इस नंबर को सिलेक्ट किया गया क्योंकि 0 0 0 का कॉम्बिनेशन बन रहा है तो यहाँ पे 0 है, 0 0 1 का कॉम्बिनेशन बन रहा है तो यहाँ पे 1 है, और 0 1 1 का कॉम्बिनेशन बन रहा है तो यहाँ पे 3 है, क्योंकि ये बाइनरी वैल्यू जो है 3 की होती है, यहाँ पे 2 है। उसी तरीके से ये सारे सेक्शंस की नंबरिंग की हुई है। अब हम देखेंगे यहाँ पे इसका जो अगर हम वेरिएबल के टर्म में देखें तो इसका एड्रेस आप ये समझ सकते हैं कि A bar, B bar, C bar है, और यहाँ पे ए बार, बी बार, सी है। तो इसी तरीके से सारे जो आपके सेक्शंस हैं उसके एड्रेसेस आप समझ सकते हैं, ठीक है। अब हम देखेंगे पीओएस फॉर्म में। तो पीओएस फॉर्म में जैसा कि हमको पता है कि यहाँ पे जीरो की ग्रुपिंग करनी होती है, और यहाँ पे जीरो का मतलब होता है वो वेरिएबल और वन का मतलब होता है उस वेरिएबल का बार। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जीरो का मतलब ए। अब यहाँ पे जो आपकी जो नंबरिंग है, नंबरिंग तो उसी तरीके से होती है जैसी एसओपी में होती है। यहाँ पे एड्रेस आपका चेंज हो जाता है। यहाँ पे हम लिखते हैं A bar plus B bar, sorry A bar नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे होगा A plus B plus C. तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि ये जीरो प्लस जीरो प्लस जीरो है, तो कॉम्बिनेशन आपका तीन जीरो का बना, इसीलिए जीरो। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कॉम्बिनेशन बन रहा है हमारा zero plus one plus one, तो हमारा कॉम्बिनेशन बना जीरो वन वन, इसीलिए इसका नंबर थ्री हुआ। तो उसी तरीके से ये नंबर्स की जो वैल्यू है उससे इसका मतलब नहीं होता। यहाँ पे बस ये हमारे चेंजेस हो जाते हैं, लाइक यहाँ पे हमने A plus B plus C bar, तो उसी तरीके से सारे के एड्रेस आपके चेंज हो गए एक तरीके से। अब हम देखेंगे कि कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। तो क्वेश्चंस यहाँ पे मैंने रखे हैं आ, कुछ boolean algebra के। तो अब जैसे कि हमें जरूरी नहीं है कि जो भी हमें Boolean algebra एग्जाम में मिल रहा है उसमें सारे वेरिएबल्स हमें दिए हुए हों। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जेड मिसिंग है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि x मिसिंग है, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि x मिसिंग है। तो जो जो वेरिएबल यहाँ पे मिस होता है उसे हमें इस वेरिएबल में यहाँ पे जोड़ना पड़ता है, क्योंकि अगर उसके बगैर हम यहाँ पे नंबरिंग नहीं कर सकते, क्योंकि थ्री three variable kmap है तो हमारे हर एक एसओपी फॉर्म में जो भी प्रोडक्ट है, यहाँ पे जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उन सब में तीनों वेरिएबल्स का होना बहुत जरूरी होता है। तो जैसा कि आपको पता है कि इसमें अगर हमें मल्टीप्लाई कर दें यहाँ पे हम वन से, ठीक है, क्योंकि मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में आ, मतलब प्रोडक्ट फॉर्म में, तो यहाँ पे अगर हमें इसमें वन का प्रोडक्ट करेंगे तो उससे यहाँ पे इन सारे वेरिएबल्स जो हैं उस पर कोई असर नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो वन की वैल्यू आप ये समझ सकते हैं कि अगर हम यहाँ पे z प्लस z बार लें तो इसकी वैल्यू हमारा हमेशा वन होगा, क्योंकि अगर z की वैल्यू जीरो है तो यहाँ पे z बार की वैल्यू वन होगी, यहाँ पे z की वैल्यू अगर वन है यहाँ पे z बार की वैल्यू जीरो होगी। तो ये दोनों ही कंडीशंस में हमें फाइनल वैल्यू वन मिल रही है। तो यहाँ पे हम जो भी मिसिंग टर्म है उसके जो z प्लस z बार से हम इसे मल्टीप्लाई कर देंगे उस मिसिंग टर्म को, क्योंकि उससे इस वेरिएबल के फाइनल वैल्यू पे कोई असर नहीं पड़ेगा। तो यहाँ हमने सबसे पहले जो जो मिसिंग टर्म था, यहाँ z मिसिंग था, यहाँ x मिसिंग था, यहाँ पे भी x मिसिंग था। अब हमें यहाँ पे लगाना है distributive law, या फिर आप ये कह सकते हैं कि इन सारे वेरिएबल्स को हमें डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट हम करेंगे x bar y z plus x bar y z bar, ठीक है। तो यहाँ पे हमें डिस्ट्रीब्यूट करने के बाद सारे वेरिएबल्स हमें मिल गए। अब देख रहे हैं कि हमारे जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उन सब में तीनों वेरिएबल्स अवेलेबल हैं, लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम और है हमारे पास कि एक ही वेरिएबल हमें दो दो बार कहीं कहीं मिला हुआ है। लाइक आपका ये जो है वो यहाँ पे भी है, वैसे ही एक्स वाई जेड भी हमें दो बार मिल रहा है। तो हमें जो जो दो दो टर्म है उसे आप सिंगल टर्म में बना सकते हैं। जैसा कि आपको पता है कि a plus a is equal to a होता है, तो हमें दो बार a लिखने की जरूरत नहीं है। हमें इसमें से एक जो ये अगर इस पूरे वेरिएबल को हम एक वैल्यू दे दे a, तो दो बार लिखने की जरूरत नहीं है, हम एक को हटा देंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमें वेरिएबल हटाने के बाद चार पांच टोटल मिल रहे हैं प्रोडक्ट्स। अब इन सारे प्रोडक्ट्स को हमें फिल करना है, क्योंकि सम ऑफ प्रोडक्ट है तो हमें वन फिल करना होगा। तो एसओपी में है तो सबसे पहले हम देखेंगे एक्स बार वाई जेड। तो यहाँ पे मैं आपकी सहूलियत के लिए लिख देती हूँ, ये एक्स बार है और ये एक्स है, और उसी तरीके से ये वाई बार जेड बार है, ये वाई बार जेड है और ये वाई जेड है और ये वाई जेड बार है। तो आप या तो नंबर्स लिखिए या फिर आप ये वेरिएबल्स लिखिए, ये आपकी मर्जी है। एग्जाम में आप चाहें तो सिर्फ और सिर्फ नंबर्स से भी काम चला सकते हैं, यहाँ पे नंबर्स लिख सकते हैं, या फिर आप चाहें तो सीधे सीधे आप वेरिएबल्स इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपकी मर्जी है, आपको किसमें सहूलियत मिलती है। मैं हमेशा से नंबर्स ही यूज करते आई हूँ और मुझे नंबर्स ही ज्यादा आसान लगता है, तो इसीलिए मैं नंबर्स यूज करूंगी। आप चाहें तो आप सीधे सीधे वेरिएबल्स में एग्जाम्स में अगर k-map आप बना रहे हैं किसी डिस्क्रिप्टिव एग्जाम में, तो आप वेरिएबल्स की जगह पे, आधी नंबर्स की जगह पे आप वेरिएबल्स लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हमने देखा कि पहला टर्म है हमारा X Y Z, X bar Y Z, तो एक्स बार हमने लिया जीरो और वाई जेड जो है वो वन वन के फॉर्म में होगा, तो जीरो वन वन थ्री में आएगा, तो हमने थ्री में फिल कर दिया। और उसी तरीके से यहाँ पे है X bar Y Z bar, तो आप ये समझ सकते हैं ये जीरो है, ये वन है और ये जीरो है। मैं इसी तरीके से इसको सोच के रखती हूँ, मतलब मन में ये सोचती हूँ और उसके बाद फिर इसे फिल कर देती हूँ। तो यहाँ पे जीरो वन जीरो है यानी टू है तो टू पे फिल कर देंगे, या फिर आप ये भी देख सकते हैं जीरो वन जीरो यहाँ पे फिल किया। तो आपको जैसे सहूलियत लगे वैसे आप कर सकते हैं। आप चाहें तो सीधे ये जो बॉक्सेस में नंबर्स हैं, आप सीधे बॉक्सेस में नंबर्स कर सकते हैं, one zero one two three four five six. तो आप नंबरिंग अगर बॉक्सेस में किए हुए हैं तो आप डायरेक्टली यहाँ पे नंबर्स को देख करके फिल कर सकते हैं। मुझे यही आसान लगता है। अगर आप चाहें तो वेरिएबल लिखेंगे, वेरिएबल से भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्स वाई जेड वाई है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये एक्स है वन वन जीरो, ठीक है। तो वन वन जीरो यहाँ पे हमारा आ रहा है, वन वन जीरो सिक्स होता है तो सिक्स पे आएगा। आ, नहीं, हाँ ये टू पे फिल, फिल नहीं किया था मैं, अब ये, ये आएगा सिक्स पे, ठीक है। अब ये एक्स वाई जेड है तो यानी वन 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 यानी सेवन, और वैसे ही फिर यहाँ पे है वन जीरो जीरो यानी फोर, तो ये फोर पे मैंने फिल कर लिया। मैं ऐसे फिल करती हूँ, अगर आप चाहे तो सीधे वेरिएबल्स के साथ, ठीक है। अब हम यहाँ पे देखेंगे कि सबसे बड़ा ग्रुप कौन सा बन रहा है। तो देख रहे हैं हम कि ये चार वन जो है वो अगल बगल में है, तो इनको हमने ग्रुप में बना दिया, ठीक है। अब एक वन हमारा बच गया, तो उस वन को हमें किसी और के साथ ग्रुप करना होगा, तो हमें फोर को जो है वो सिक्स के साथ ग्रुप करेंगे, यानी फोर वाले वन को सिक्स वाले ग्रुप वन के साथ। तो यहाँ पे हमने एक ग्रुप किया दूसरे के साथ, ठीक है। अब हमारे यहाँ पे दो ग्रुप बनकर आ रहे हैं और हमें ये देखना है कि कौन से वाले से क्या हमें वेरिएबल मिल रहा है। तो यहाँ पे अगर जो पहला जो रेड वाला ग्रुप है उसको अगर आप देखेंगे तो देखेंगे कि x की वैल्यू चेंज हो रही है, ठीक है, लेकिन y की वैल्यूज यहाँ पे y की वैल्यू चेंज नहीं हो रही है, लेकिन z की वैल्यू चेंज हो रही है। यहाँ पे वन है, यहाँ पे जीरो है, तो इसीलिए हम यहाँ पे y आएगा, ठीक है। अब जो ये दो का ग्रुप बना है ये वन का फोर और सिक्स में। तो फोर और सिक्स वाले ग्रुप में देख रहे हैं कि हमारा एक्स तो चेंज नहीं हो रहा है, ये वन है, तो इसका मतलब यहाँ पे हम एक्स लिख लेंगे। और ये जो y है यहाँ पे देखेंगे कि y बार यहाँ, लेकिन ये, ये तो y हो गया, या फिर ये देख सकते हैं यहाँ जीरो है यहाँ वन हो गया, लेकिन ये z वाला जो है z बार z बार सेम है यानी जीरो जीरो है, तो यहाँ पे x z बार लिखेंगे। तो ये हमारा फाइनल आंसर हो गया। एसओपी फॉर्म में हमें आंसर मिल गया। अगर हमें पीओएस फॉर्म में लाना होता तो हम जीरो को ग्रुपिंग कर सकते थे। तो वो आपको एक क्वेश्चन एग्जाम में कैसे दिया हुआ है, अगर आपको स्पेशली लिखा हुआ है कि आपको पीओएस फॉर्म में लाना है तो फिर आप यहाँ पे जीरो जीरो फिल कर सकते हैं, और जीरो जीरो फिल करने के बाद इसको फिर आप दो दो के ग्रुप में बना सकते हैं। एक हॉरिजॉन्टल ग्रुप बनेगा और दूसरा आपका वर्टिकल ग्रुप बनेगा, ठीक है। तो ये आप इससे भी ग्रुपिंग करके फाइनल आंसर निकाल सकते हैं। तो वैसे मैं पीओएस का आपको एक बता दूंगी एक एग्जाम्पल। अब हम देखते हैं दूसरा, जो मैं आपको बता रही थी कि दो तरीके से के मैप बना सकते हैं। एक तो आपका हॉरिजॉन्टल वाला था, ये वर्टिकल वाला है, तो मैं हॉरिजॉन्टल वाला यूज करती हूँ। यहाँ पे मैंने नंबरिंग नहीं कर रखी है, मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे जीरो होगा, यहाँ पे वन होगा, टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स और ये सेवन, ठीक है। अब यहाँ पे अब आपको देखना है कि यहाँ पे भी हमारे पास यही है कि दो वेरिएबल्स एसओपी फॉर्म में दिए हुए हैं, लेकिन यहाँ पे तो तीन वेरिएबल हैं, लेकिन इन दोनों ही जगहों पे एक एक टर्म मिसिंग है। तो उन टर्म जो मिसिंग टर्म है उनके को हम यहाँ पे लाएंगे। और यहाँ पे देखें हम ये हमें ये x प्लस एक्स बार और y प्लस वाई बार से हमने मल्टीप्लाई कर दिया। अब हम distributive law लगाएंगे और distributive law लगाने के बाद हमारे पास ये सारे टर्म्स आ गए जिसमें सारे के सारे वेरिएबल्स हैं, कोई भी मिसिंग नहीं है प्रोडक्ट्स में। लेकिन हम देख रहे हैं कि यहाँ पे x y z x y z दो बार आ रहा है, तो हम उसे एक बार कर लेंगे। और कोई है जो कि सेम है? नहीं है, नहीं है, तो नहीं है। तो अब हमें फाइनल में चार हमें वैल्यूज मिल गई, चार प्रोडक्ट मिल गए। अब इन चारों प्रोडक्ट को हमें इसमें फिल करना है। तो सबसे पहले हम देखेंगे x bar y bar z, यानी यहाँ पे जीरो जीरो वन, क्योंकि ये एसओपी में है, ठीक है, हम वन फिल करने वाले हैं। और यहाँ पे वन वन वन, यहाँ पे आप तीनों को देख सकते हैं जीरो वन वन, और ये है आपका वन जीरो वन। तो आप देख सकते हैं अगर आप डायरेक्टली नंबरिंग करना चाहें तो ये वन है, ये वन होगा, ये होगा सेवन, ये आपका थ्री होगा, ये होगा आपका फाइव। हम सीधे चाहें तो वन थ्री फाइव सेवन में वन वन फिल कर देंगे, ठीक है। और या फिर आप चाहें तो सीधे वेरिएबल्स के थ्रू अगर आप चाहेंगे तो यहाँ पे जेड बार है, यहाँ पे जेड है, तो उस तरीके से आप वेरिएबल्स लिख करके कर सकते हैं। या फिर आप नंबरिंग, जो मैंने ये नंबरिंग निकाली कि एक्स बार की वैल्यू है तो ये एसओपी में है तो ये जीरो होगा, तो उस तरीके से आप इन नंबर्स को देखकर कर सकते हैं। लाइक जीरो जीरो वन यहाँ पे आया, वन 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 है तो यहाँ पे वन ट्रिपल है और यहाँ पे भी वन हमें चाहिए तो इसमें सेवन वाले में आएगा, उसी तरीके से फिर थ्री वाले में आएगा और उसके बाद फिर फाइव वाले में आएगा, ठीक है। अब हम यहाँ पे देख रहे हैं कि हमें मिल रहा है एक ग्रुप और वो है चार वेरी चार वन का ग्रुप।
और इन चारों वंस को हमें ग्रुप करने के बाद फिर तो हमने ग्रुप किया। अब हम देख रहे हैं कि y, x, y की जो वैल्यू है वो हर जगह चेंज हो रही है। लाइक यहाँ पे हर जगह चेंज हो रही है क्योंकि चारों कॉम्बिनेशन में आ गया है, लेकिन z की वैल्यू जो है वो हमें, हमारी चेंज नहीं हो रही और z की वैल्यू हमें वन मिल रही है, या फिर आप ये कह सकते हैं कि z की वैल्यू हमें z मिल रही है। तो फाइनल आंसर जो हमारा होगा वो सिर्फ और सिर्फ z होगा, ठीक है। तो फाइनल आंसर जो है इस फंक्शन का मिनिमाइज करने के बाद सिर्फ और सिर्फ z मिल गया, ठीक है। कितना बड़ा था उसको कितना छोटा सा हो गया। तो अब हम देखेंगे तीसरा एग्जाम्पल, ठीक है। तो ये आपका पीओएस फॉर्म में है, प्रोडक्ट ऑफ सम। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं जैसे कि एसओपी में तो हमने एक्स प्लस एक्स बार को मल्टीप्लाई किया था, लेकिन यहाँ पे दूसरी चीज करनी होगी, यही सेम चीज वहां वाली नहीं करनी है। तो ये पीओएस फॉर्म में तो आप देख सकते हैं कि प्रोडक्ट अगर है जैसे कि one plus two plus zero अगर हम लिखेंगे तो हमारी वैल्यू कोई चेंज नहीं होने वाली, one two plus zero equal to three, वैसे भी थ्री होता। तो इसीलिए यहाँ पे हमें यहाँ पे प्लस जीरो करना है, और जीरो प्लस करने के लिए हमें कोई ऐसा टर्म ढूंढना पड़ेगा जो कि जीरो हो। तो आप देख सकते हैं कि जीरो का मतलब अगर हम z, आ, ये यहाँ पे r है तो r हम ले लेते हैं, तो यहाँ पे हमने लिया r इंटू आर बार, ठीक है। अब ये अगर जीरो है तो ये वन होगा, अगर r की वैल्यू वन है तो ये जीरो होगा। किसी भी दो ही कॉम्बिनेशन हो सकते हैं r के, जीरो या वन पॉसिबल जो पॉसिबिलिटी है, और आर बार की फिर वन जीरो हो जाएगी, और फाइनल जो भी है इन दोनों के प्रोडक्ट के बाद हमें मिलने वाला है जीरो ही। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि प्लस करेंगे, क्योंकि यहाँ पे समेशन है तो इसमें हमें सम करना है जीरो, और जीरो की जगह पे हम सम करेंगे आर प्लस आर बार, यहाँ पे क्यू प्लस क्यू बार को सम करना है, ठीक है। और हमें तीनों वेरिएबल मिल जाएंगे। अब यहाँ पे हमें distributive law लगाना है, तो आप देख सकते हैं P plus Q plus R और दूसरा टर्म होगा P plus Q plus R bar. तो उसी तरीके से हमारा सारा टर्म हमने डिस्ट्रीब्यूट कर लिया। अब हम देख रहे हैं कि P plus Q plus R जो है वो दो बार आया हुआ है, यहाँ पे भी आया हुआ है, तो हम इसे फर्दर सिंप्लीफाई कर लेते हैं और हमें ये तीन टर्म फाइनल मिले। अब हमें इसे जीरो करना है, ठीक है, जीरो फिल करना है क्योंकि ये उसमें है, पीओएस फॉर्म में है, ठीक है। तो पीओएस फॉर्म में है तो सबसे पहले अब क्योंकि हमें पता है कि P का मतलब होता है जीरो जीरो जीरो, तो ठीक है जीरो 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 यहाँ पे आ जाएगा जीरो पहला, और उसके बाद दूसरा वाला देखेंगे तो फिर उसमें भी है जीरो जीरो वन, तो हमारा दूसरा वाले जगह पे वन आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, और यहाँ पे फिर है जीरो वन जीरो, ठीक है। अब सीधे हमने ऐसे फिल कर लिया, ठीक है। आप चाहें तो डायरेक्टली आप यहाँ पे पी पी बार लिख सकते हैं, और डायरेक्टली अगर आप लिख लेते हैं तो अगर आपको वही आसान लगता है तो उस हिसाब से भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे Q प्लस आर होगा, ठीक है। उसी तरीके से ये सारे के सारे सिंप्लीफाई होंगे, ठीक है। अब हम देख रहे हैं यहाँ पे हमें नंबर्स तो सारे फिल कर लिए हमने, जीरो और वन, जीरो फिल करना था, जीरो फिल कर लिया। अब हमें करनी है ग्रुपिंग। तो हम देख रहे हैं कि ये दो जो बगल बगल में है उनको सबसे पहले ग्रुप कर लेते हैं। तो हमने दो का ग्रुप बना लिया। अब ये जो जीरो है इसको फिल कर ग्रुप करना है, तो हमने दूसरा ग्रुपिंग किया और इस वाले को ग्रुप किया, जीरो और टू को। तो अब हम देखेंगे कि कौन सा कौन सा हमें मिल रहा है फाइनल आंसर। तो यहाँ पे जीरो को अगर देख रहे हैं कि P जो है वो हमें मिल रहा है यहाँ पे जो सेम है रेड वाले ग्रुप में अगर हम देखते हैं सबसे पहले तो P जो है वो तो सही है, ठीक है, तो P लिख लेते हैं प्लस, क्योंकि समेशन निकालना है, हम जीरो को ग्रुप कर रहे हैं। उसके बाद हम देख रहे हैं कि यहाँ पे नंबर्स जो है जीरो वन जीरो जीरो और जीरो वन में जो जीरो है स्टार्टिंग में वो चेंज नहीं हो रहा, तो P प्लस क्यू, ठीक है। अब हम दूसरे ग्रुप से निकालेंगे तो दूसरा वाला ग्रुप जो है उसमें भी P जो है वो ठीक है, वही है, सेम है। और यहाँ पे हमारा आ जो है यहाँ पे चेंज हो रहा है क्या, हम्म, हम्म, यहाँ पे हमारा चेंज हो रहा है, आ, चेंज हो रहा है Q और आ रहा है यहाँ पे R। ये तो फाइनल आंसर ही हमें मिल गया, वही क्वेश्चन का ही मिल गया। तो ये, ये तो पीओएस में है, लेकिन हमें इसे सिंप्लीफाई करना है, एसओपी में हम कर लेते हैं ताकि इसे हम छोटा मिल सके, ठीक है। अब जहाँ की जीरो जीरो नहीं है वहां वहां हम वन ले आएंगे, ठीक है। ये फर्दर रिड्यूस नहीं हुआ, ये सबसे रिड्यूस्ड फॉर्म था, ठीक है, पीओएस का ये इक्वेशन। तो अब हम इसमें कैसे फिल करना था वो मैंने आपको बता दिया कि पीओएस के फॉर्म में कैसे फिल करते हैं। अब हमें इसे रिड्यूस करना है तो सबसे पहले हम वन रखेंगे, यहाँ पे जो भी बाकी जगह है फिल कर लिया हमने वन। अब हम देख रहे हैं कि वन का पूरा का पूरा ग्रुप बन रहा है, चार का, चार का हमने ग्रुप बनाया और एक वन छूट रहा है, उसके साथ दो का ग्रुप बना लिया हमने। अब रेड वाले से क्योंकि यहाँ पे पी है, ठीक है, तो पी है तो यहाँ पे अब मिलेगा हमें पी, क्योंकि ये एसओपी फॉर्म में वन को ग्रुप कर रहे हैं हम। और यहाँ पे हम देखेंगे कि हमारा कॉमन जो है वो है पी, तो यहाँ चेंज हो रहा है लेकिन यहाँ पे कॉमन है क्यू आर, तो क्यू आर लिखेंगे तो पी प्लस क्यू आर, ठीक है, वो हमें मिल गया एसओपी फॉर्म में, ठीक है। तो इस तरीके से एसओपी फॉर्म में हमें दूसरा मिल गया ग्रुप करने के बाद। तो अगर आपके क्वेश्चन में ये फर्दर रिड्यूस नहीं हो सकता था पीओएस फॉर्म में, तो एसओपी फॉर्म में मैंने आपको रिड्यूस करके बताया है। तो अगर हमें एसओपी फॉर्म में निकालना है तो कितनी आसानी से निकाल सकते हैं, जीरो को फिल करने के बाद फिर वन को फिल कर लिया हमने और ये हमें फाइनल एसओपी फॉर्म में निकल गया, ठीक है।
अब हम देखेंगे तीसरा, इसमें क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है कि हमें एसओपी में निकालना है, ठीक है। तो एसओपी में निकालने के लिए हम देख रहे हैं कि सारे जितने भी प्रोडक्ट्स हैं हमारे उसमें तीनों वेरिएबल हैं, हमें कोई भी वेरिएबल ऐड करने की जरूरत नहीं है। तो हमने सबसे पहले सारे वेरिएबल्स के हिसाब से फिल कर लेना है। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे जीरो है, ये वन है, ये वन है, ये जीरो है, ये वन है, ये जीरो है और ये है जीरो जीरो वन। तो अगर आप चाहें तो सीधे इसके फॉर्म पे कर सकते हैं। तो थ्री में भर फिल होगा, टू में फिल होगा, वन में फिल होगा। तो ये थ्री टू वन। अब हम देख रहे हैं कि दो दो का ग्रुप बनेगा, लेकिन हमें एसओपी फॉर्म में करना है तो हमें बाकी जगह पे वन फिल करना होगा। एसओपी में करना है फाइनली हमें, तो एसओपी में करने के लिए बाकी जगह वन किया हमने। अब हमें देखना है यहाँ पे कि हमें यहाँ पे मिल रहा है ये चार का एक ग्रुप, तो हमने ये चार का ग्रुप बना लिया और एक जो बच रहा है उसको हमने दो का ग्रुप बना लिया। अब दो का ग्रुप बनाने के बाद हम देख सकते हैं कि यहाँ पे हमें आएगा आंसर, यहाँ पे आ रहा है ये ए है, तो हमें आएगा ए प्लस, और दूसरे वाले पे हम देखेंगे कि यहाँ पे जो है वो ए चेंज हो रहा है, जीरो और वन है, लेकिन यहाँ पे बी सी है, बी बार सी बार, ठीक है, क्योंकि ये बी बार सी बार होगा। तो ये ये हमारा है फाइनल आंसर एसओपी में, ठीक है। तो पीओएस से एसओपी में जो हमारा रिड्यूस करके फॉर्म आया वो आसानी से हम यहाँ पे निकाल सकते हैं, ठीक है। अगर हम इसे हमें पीओएस में ही निकालना होता, पीओएस में हमें निकलता ये रिड्यूस करने के बाद दो टर्म, दो ग्रुप में बनता ये जीरो जीरो के यहाँ पे करेंगे और यहाँ पे जीरो जीरो करेंगे, ठीक है, दो ग्रुप बना। अब हमें इन दोनों के ही ग्रुप से निकालना है, तो पहले वाले में हम देख रहे हैं कि ए चेंज नहीं हो रहा है और यहाँ पे जो ए है ये यहाँ पे होगा, ठीक है, ए की वैल्यू ये है और ये है ए बार, ठीक है। तो अब हम देखेंगे यहाँ पे ए और ए बार लिख दिया मैंने, सॉरी हो रहा है मुझसे, ए है यहाँ पे, और हम देखेंगे कि यहाँ पे चेंज क्या नहीं हो रहा है, आपका जो जीरो वन जीरो वन में हमारा सी का वैल्यू वन है, ठीक है, वो चेंज नहीं हो रहा है पहले वाले रेड वाले ग्रुप में, तो यहाँ पे सी का वैल्यू सी बार, ठीक है। अब दूसरे वाले में हम देखेंगे ग्रीन वाले ग्रुप में ए तो है सेम ही है, लेकिन यहाँ हमारा बी की वैल्यू चेंज नहीं हो रही है, तो बी बार। तो ये हमारा पीओएस फॉर्म में आएगा और पीओएस फॉर्म में हमें आ, मिलेगा ये फाइनल आंसर, ठीक है। तो एसओपी हो पीओएस में हो, किसी तरीके किस तरीके से ग्रुपिंग की जाती है और किस तरीके से आपको ग्रुप्स को आ, निकालने के बाद उसका आंसर लिखा जाता है, वो मैं आपको बता रही थी इसमें के मैप में। अब हम देखेंगे कि नंबर्स को अगर हमें फिल करना हो तो, तो यहाँ पे देख रहे हैं कि ए बी सी तीन टर्म में है, तो हमने तीन टर्म का बना लिया। अब यहाँ पे हमें मीन टर्म्स दिए हुए हैं, ठीक है, मीन टर्म्स के ग्रुप है वन टू फाइव सेवन, तो वन टू फाइव सेवन पे हम वन वन को फिल कर लेंगे, ठीक है।
अब देखना है यहाँ पे हमारा डोंट केयर भी दिया हुआ है और डोंट केयर कम की जगह पे हमें क्रॉस को फिल करना होता है, तो क्रॉस को हम फिल करेंगे। अब हमें सबसे बड़ा सा बड़ा ग्रुप बनाना होता है, वो ग्रुप हमें क्रॉस मतलब डोंट केयर के साथ भी बना सकते हैं ताकि हमें मिनिमाइज फॉर्म मिल सके। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले हमें चार का ग्रुप मिल रहा है यहाँ पे, तो चार का ग्रुप मिला, फिर एक और हमें चार का ग्रुप मिल रहा है, तो ये हमें एक और चार का ग्रुप मिल गया। अब हम देख रहे हैं कि एक वन बचा हुआ है, उस वन को लाना जरूरी है। आप जैस, जैसे ही के मैप में डोंट केयर के साथ सॉल्व कर रहे हैं तो डोंट केयर आपका सिंगल छूट सकता है, अगर वो छूट रहा है किसी ग्रुप में नहीं आ रहा तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन वन या जीरो कभी भी ग्रुप में नहीं छूटना चाहिए। तो यहाँ पे हमने कर लिया, इससे चार का ग्रुप बना लिया यहाँ पे, और ये बना चार का ग्रुप, ठीक है। हमारे पास।